सो गाइस, अगर आप लोग Vivo Y35 use कर रहे और यह डिवाइस में अगर आप लोग इजी टच फीचर को यूज़ करना चाहते तो कैसे आप लोग इजी टच फीचर को यूज़ करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल जाएंगे आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, देन आप लोगों को सबसे आसान तरीका आप लोग सर्च कर लीजिएगा ईजी टच। तो यहाँ पे आप लोग को मिलेगा शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में। तो सिंपल हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद आप लोग देख पाएंगे कि हमें टॉगल सा देखने को मिलता है। ठीक है, हम इसका मेनू को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें कस्टमाइजेशन की, जैसे कि यहाँ पे देखिए सबसे पहला है पर्सनलाइज्ड स्किन्स, आप लोग काफ़ी स्किन्स यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको कर देते हैं अप्लाई इस तरीके से। तो देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से काम करता है। हम इस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर में आप लोगों को कुछ आ, मतलब टूल्स देखने को मिलेंगे, नीचे कुछ एप्लीकेशंस रहता है। कस्टमाइज मेनू पे क्लिक करेंगे तो आप लोग कुछ टूल्स को ऐड कर सकते हैं, कुछ एप्लीकेशंस को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद टैप करेंगे तो आप लोग का मेनू ओपन होना चाहिए। डबल टैप करेंगे तो क्या ओपन होना चाहिए वो भी आप लोग सेटअप कर सकते हैं। प्रेस एंड होल्ड में क्या करना है आप लोग को वो कर सकते हैं। Hold and slide side way हो गया आप लोग का, होल्ड एंड स्लाइड डाउन हो गया, होल्ड एंड स्लाइड अप हो गया। उसके बाद नीचे आप लोग को और भी कस्टमाइज के फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो ये जो ईजी टच का जो फीचर रहता है एक तरीके से आप लोग के फ़ोन का जो लुक रहता है काफ़ी ज़्यादा एनहेंस करता है और एक तरीके से एक ईजी टूल है कि डायरेक्ट आप लोग क्लिक करें और डायरेक्ट कुछ एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हैं, कुछ टूल्स को ओपन कर सकते हैं। ओके, सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.